आप सभी को मेरा नमस्कार। जैसा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था एक्सपेरिमेंटल Research के बारे में, तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि एक्सपेरिमेंटल Research जो था दो टाइप्स का था, कौन-कौन सा, फील्ड एक्सपेरिमेंटल Research और लेबोरेटरी एक्सपेरिमेंटल Research. अब आज हम लोग डिस्कस करेंगे historical research के बारे में, historical research डिज़ाइन या कह लीजिए ऐतिहासिक अनुसंधान। देखिए ये बहुत सिंपल सा टॉपिक है और थोड़ा सा पेशेंस रखकर ध्यान से समझेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं historical research या ऐतिहासिक अनुसंधान या फिर शोध। तो अगर हम लोग ऐतिहासिक अनुसंधान या historical research की बात करें तो देखिए नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि इस शोध के अंतर्गत एक रिसर्चर किस टाइप की Research करता होगा। यानी कि जितने भी आर्कियोलॉजिकल कह लीजिए या हिस्टोरिकल मैटर्स हैं या हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं, उनके बारे में Research करना कि क्या वो इवेंट्स हैं, उनके फैक्ट्स, उनकी रिलायबिलिटी, उनकी वैलिडिटी को चेक करना कि जो भी हिस्ट्री है हमारी वो सत्य है या किसी के अभाव प्रभाव में लिखी गई है। तो इस तरीके से स्टार्ट करते हैं। देखिए जैसे historical research है, इसका क्या एम है। सबसे पहले एम की बात करते हैं कि इसका मेन उद्देश्य क्या है ऐतिहासिक अनुसंधान करने का। तो अगर हम बात करें तो क्या है, इसका उद्देश्य अतीत की घटनाओं का विवरण प्रस्तुत करना नहीं होता है। यानी देखिए सबसे पहले इसमें क्या लिखा है कि इसका उद्देश्य अतीत मतलब जो पास्ट इवेंट्स हैं हमारी उसको केवल डिस्क्राइब करना नहीं है इसका उद्देश्य, बल्कि इसका उद्देश्य तथ्यों का विश्लेषण करके कुछ विचारधाराओं एवं उनके क्रमिक विकास को विश्लेषण के आधार पर खोजना होता है। कहने का क्या मतलब है कि जो historical research है केवल इसका एम केवल यही नहीं है कि पास्ट इवेंट को डिस्क्राइब कर दिया और हो गया historical research, नहीं। जो भी फैक्ट्स हैं उसको क्रिटिकली एनालाइज करके कुछ थॉट्स और उसके जो सिक्वेंशियल डेवलपमेंट हैं उनका विश्लेषण करके न्यू चीज़ों को इन्वेंट करना होता है। जो इवेंट्स हुए हैं उनके बेसिस को पता लगाना, उनकी रियल कंडीशंस, सिचुएशंस को पता लगाना और उसी के आधार पर फ्यूचर और प्रेजेंट को मॉडिफाई करना, अपडेट करना और इम्प्रूव करना। यानी कि historical research क्या है, हमको एक बेस प्रदान करता है कि हम अपने वर्तमान और भविष्य को कैसे अपडेट कर सकें, इम्प्रूव कर सकें और कैसे समय के अनुसार अपनी आप को हम लोग वर्तमान परिस्थितियों में सेट कर सकें। तो अगर एक दो डिफिनेशन की बात करें तो देखिए जैसे जॉन डब्ल्यू वेस्ट कहते हैं कि ऐतिहासिक समस्याओं के अन्वेषण के लिए, अन्वेषण का मतलब खोज करना, इन्वेंशन, ऐतिहासिक समस्याओं के अन्वेषण के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान विधियों का उपयोग करके, यानी कि साइंटिफिक मेथड्स का यूज़ करके, वैज्ञानिक अनुसंधान विधियों का उपयोग करके अध्ययन करना ही ऐतिहासिक अनुसंधान है। इसके अंतर्गत समस्याओं का रूप निर्धारित करना, यानी कि अब देखिए historical research के अंतर्गत एक रिसर्चर क्या-क्या करता है या इस, इसके द्वारा क्या-क्या चीज़ें हमें प्राप्त होती हैं। इसके अंतर्गत समस्याओं का रूप निर्धारित करना, यानी टू डिटरमाइन द नेचर या फॉर्म ऑफ द प्रॉब्लम, ये काम करता है। उनका सीमांकन करना यानी लिमिटेशन करना, यानी कि प्रॉब्लम्स को सीमांकित करना। टू डेवलप हाइपोथेसिस, परिकल्पनाओं का निर्माण करना, टू डेवलप हाइपोथेसिस, एवं उनकी जांच भी करना, and testing, to develop hypothesis and testing. और क्या करना, तथ्यों का संग्रह, collection of data, collection of data, तथ्यों का संग्रहण करना, ऑर्गेनाइजेशन करना यानी कि तथ्यों को का संगठन करना, प्रमाणीकरण यानी वैलिडेशन और स्टैंडर्डाइजेशन, प्रमाणीकरण या स्टैंडर्डाइजेशन यानी मानकीकृत करना, परिकल्पनाओं की जांच तथा ऐतिहासिक विवरण लिखने का कार्य करता है। यानी कि इतनी चीज़ें हम लोग ऐतिहासिक अनुसंधान के अंतर्गत करते हैं। और यह सभी पद अतीत को नए ढंग से समझने तथा वर्तमान एवं भविष्य के लिए इनकी सार्थकता क्या है इसको जानने के लिए मार्गदर्शन करते हैं। यानी वही अभी देखिए जस्ट बताया मैंने कि ऐतिहासिक अनुसंधान क्या करता है, प्रेजेंट एंड फ्यूचर के लिए गाइडेंस भी हमको प्रोवाइड करता है, मार्गदर्शन भी प्रोवाइड करता है। अब आगे देखिए क्या है, अब आगे बात करें तो ऐतिहासिक अनुसंधान के जो इम्पोर्टेंस है यानी इसका महत्व क्या है, हम क्यों ऐतिहासिक अनुसंधान करते हैं, तो क्या इसकी इम्पोर्टेंस है। पहला देखिए क्या है, understanding of the present through past, यानी कि अपने वर्तमान को समझना किसके द्वारा, अपने अतीत के द्वारा, यानी अपने पास्ट के द्वारा प्रेजेंट को समझना। एक तो इसका महत्व इसके लिए है। दूसरा है इसका understanding the nature of change, दूसरा महत्व क्या है? Understanding the nature of change, यानी कि जो परिवर्तन हो रहा है उसे समझना, यानी कि परिवर्तन की परिवर्तन की प्रकृति को समझने में सहायक, समझने में सहायक होता है। अब इसका क्या मतलब है? यदि कोई ऐतिहासिक अनुसंधान करता जो है परिवर्तन की प्रकृति को समझना चाहता है, यानी कि जो चेंजेस हो रहे हैं उसका नेचर क्या है, तो वो क्या किसकी मदद लेता है? वो मदद लेता है ऐतिहासिक अनुसंधान की। अब अगला देखिए पॉइंट क्या है, evaluation of the impact of past, यानी कि जो अतीत है, पास्ट के जो प्रभाव हैं उनका मूल्यांकन करना। अगला इंपॉर्टेंस क्या है? Formulation of hypothesis, formulation of hypothesis. अब देखिए अगला क्या है, इसमें है आपका limitations क्या हैं, इसकी सीमाएं, यानी कि सीमाएं का मतलब इसकी कह लीजिए कमियां क्या हैं, जो ऐतिहासिक अनुसंधान हम लोग करते हैं उसकी कमियां क्या हैं। तो कमियां क्या हैं, सीमाएं। पहला है कि लिमिटेशन, इसमें सबसे बड़ा लिमिटेशन ये है कि डेटा स्कैटर्ड होता है, यानी एक जैसे आप ऐतिहासिक अनुसंधान कर रहे हैं किसी टॉपिक को लेकर, जैसे मान लीजिए आपने कोई एग्जाम्पल लिया, एक ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं, एजुकेशन से ही रिलेटेड एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कि 1835 में मैकाले मिनट आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ाया भी था मैंने, मैकाले मिनट। तो 1835 में जो मैकाले मिनट आया था उसमें भारतीयों को शिक्षा किस प्रकार की दी जानी चाहिए इसके बारे में लॉर्ड मैकाले ने पूरा वर्णन किया था। तो अब अगर कोई रिसर्चर 1835 यानी उस समय कितने स, कितने साल पहले की बात है, तो कितने साल पहले की बात है बताइए, ये लगभग 185 साल पहले की बात है कि 1835 में जब मैकाले मिनट पास हुआ था तो उस संदर्भ में शिक्षा का क्या स्वरूप था, क्या गाइडलाइंस थी, क्या नियम थे, क्या मैकाले ने क्या क्या बातें उसमें कही थी। अब कोई रिसर्चर इस बात पर Research करना चाहता है कि जो 1835 का मैकाले मिनट है और जो आज का हमारा न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, इसके बीच क्या डिफरेंस है, क्या कोई कोरिलेशन है इन दोनों पॉलिसीज़ के बीच, या वो जो 1835 का मैकाले मिनट था वो अब प्रेजेंट सिचुएशन में कितना रिलीवेंस रह गया है उसका, उसकी रिलीवेंस की जांच करना, या फिर उसमें कमियां क्या थी कि वो सफल नहीं हो पाया, या सफल हुआ तो उस क्या उसमें खूबियां थी कि सफल हो गया। इन सब चीज़ों के बारे में जब कोई रिसर्चर Research करना चाहता है तो वो किसके अंतर्गत आएगा, वो आपका historical research के अंतर्गत आएगा। या फिर अगर हम बात करें रिसेंट की प्रॉब्लम ले तो जैसे मान लीजिए the educational innovations of the nineteen fifties and nineteen sixty, यानी कि एजुकेशनल इनोवेशन जो शिक्षा में नए नए शोध हुए हैं किस किस डिकेड में, नाइनटीन फिफ्टीज़ और नाइनटीन सिक्सटीज़ में।
तो were based on practices previously tried and discarded, यानी कि 1950 और 60 में जो न्यू इन्वेंशंस हुए हैं वो किस हद तक सार्थक थे, उससे दुनिया में किस प्रकार के परिवर्तन आए। अगर कोई रिसर्चर इस बात पर भी Research करना चाहता है तो ये भी किसके अंतर्गत आएगा, ये आपका आएगा historical research के अंतर्गत। तो अब देखिए अगला limitations इसका क्या था, हम लोग limitations की बात कर रहे थे। तो पहला तो था कि जो historical research में पहली लिमिटेशन होती है कि डेटा स्कैटर्ड होते हैं, यानी कि जैसे अगर कोई रिसर्चर डेटा को कलेक्शन करना चाहता है तो वो डेटा एक ही जगह पर उपलब्ध नहीं होते हैं, बहुत ही स्कैटर्ड, स्कैटर्ड का मतलब होता है बहुत बिखरे हुए होते हैं। और जब डेटा का स्वरूप बहुत ही बिखरा हुआ हो तो डेटा कलेक्ट करना बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो जाता है, उसकी रिलायबिलिटी कम हो जाती है, वैलिडिटी कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि ऐतिहासिक अनुसंधान में एक सबसे बड़ी कठिनाई क्या है कि जो संबंधित आंकड़े या तथ्य हैं किसी एक संस्था में प्राप्त नहीं होते हैं। क्योंकि अब जब आप ऐतिहासिक अनुसंधान से रिलेटेड तथ्यों को, फैक्ट्स को इकट्ठा करने जाएंगे तो आपको कई तरीके के इंस्टीट्यूशंस में जाना पड़ेगा डेटा को कलेक्ट करने के लिए। तो अब आप चाहते हैं कि Research भी हो जाए और एक ही जगह एक ही इंस्टीट्यूशन में सारी जो है कि डेटा कलेक्शन हो जाए। अब जैसे मैकाले मिनट की बात करिए तो आप सोचिए कि एक एक इंस्टीट्यूशन से या मैकाले मिनट जहाँ लॉन्च हुआ था केवल वहाँ के वहाँ के लाइब्रेरी में जाकर या उस शहर में जाकर डेटा कलेक्ट कर लें तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये जो मैकाले मिनट था ये नेशनल लेवल पे इम्प्लीमेंट किया गया था, तो इसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, इसके जो एविडेंस हैं हर स्टेट में आपको मिलेंगे और इससे जो रिलेटेड प्रतिलिपियां हैं या आप कह लीजिए कि रिपोर्ट्स हैं, ये हर जगह आपको मिलेंगे। अब कहाँ ऑथेंटिक है, कहाँ का ओरिजिनल रिपोर्ट है, कहाँ पर डुप्लीकेट रिपोर्ट बची है, कहाँ पर उसकी कॉपी है, इसको डिसाइड करना बड़ा ही मुश्किल काम हो जाता है। तो इसलिए देखिए क्या है कि कई बार आंकड़ों के संग्रहण के लिए अनुसंधानकर्ता क्या है, अनुसंधानकर्ता को दर्जनों संस्थाओं और पुस्तकालयों में जाना पड़ता है। अनुसंधानकर्ता को दर्जनों संस्थाओं और पुस्तकालयों में जाना पड़ता है। फिर भी इस प्रकार के अनुसंधान से संबंधित पुस्तकें संबंधित पुस्तकें कह लीजिए लेख, शोध, पत्र पत्रिकाएं यानी आर्टिकल्स और प्रलेख आदि उपलब्ध नहीं हो पाते हैं। तो सबसे बड़ा देखिए प्रॉब्लम क्या है कि डेटा बहुत स्कैटर्ड होता है, तो ये इसकी ये लिमिटेशन है। अगली लिमिटेशन की बात करें तो डिफेक्टिव मेंटेनेंस ऑफ डॉक्यूमेंट्स, यानी कि प्रलेखों का त्रुटिपूर्ण रख रखाव। अगली लिमिटेशन इसकी क्या है, प्रलेखों का या डॉक्यूमेंट्स का त्रुटिपूर्ण रख रखाव।
त्रुटिपूर्ण रखरखाव, यानी कि पुस्तकालयों तथा अनेक संस्थाओं में जब कोई ऐतिहासिक अनुसंधान करता तथ्यों के एकीकरण के लिए जाता है तो क्या होता है कि उसे प्रलेखों के दोषपूर्ण रखरखाव के कारण आंकड़ों के संग्रहण में संबंध में अध्ययन करने में क्या होती है, कठिनाई होती है। यानी कि डॉक्यूमेंट्स कभी-कभी सीक्वेंस में नहीं होते हैं, नॉट इन सीक्वेंस, और कभी-कभी उसमें दीमक लग जाते हैं, चूहों के कारण कट पिट जाते हैं। तो इस तरीके से क्या है कि त्रुटिपूर्ण रखरखाव की वजह से भी डेटा कलेक्शन करने में बढ़ती, बड़ी ही मुश्किल आती है। अब देखिए historical research का अगला लैकिंग क्या है, लैक ऑफ स्टैंडर्ड मेथड, यानी कि historical research में कोई भी स्टैंडर्ड या मानकीकृत विधि अभी तक नहीं हो पाई है जिससे कि उसको यूनिवर्सलाइज या यूनिवर्सल लेवल पे अप्लाई किया जा सके या स्टैंडर्ड लेवल पर इसको अप्लाई किया जा सके। यानी कि सबसे एक, सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, लैक ऑफ स्टैंडर्ड मेथड की। अब देखिए क्या है अगला पॉइंट है इसमें। हाँ देखिए इसकी रिलायबिलिटी भी कम हो जाती है, वैलिडिटी भी कम हो जाती है और ऑब्जेक्टिविटी भी। अब जाहिर सी बात है जब डेटा हमारे पास ओरिजिनल नहीं मिलेंगे, जब हमें हमारे पास रियल डेटा नहीं होगा, तो जाहिर सी बात है कि उस Research के बाद जो आपको फाइंडिंग्स मिलेंगी उसकी रिलायबिलिटी कम होगी, उसकी वैलिडिटी कम हो जाएगी, उसकी ऑब्जेक्टिविटी भी कम हो जाएगी। अब आगे बात करें तो क्या है limitations में, अगला, अगला लिमिटेशन की अगली प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ऑफ मेजरमेंट। अगली एक अगली प्रॉब्लम क्या है historical research में कि मेजरमेंट यानी मापन में भी क्या होती है, समस्या होती है, मापन की समस्या कि डेटा को कैसे मेज़र किया जाए एक्यूरेटली, यानी यथार्थता की कमी आ जाती है। अब देखिए अगर बात करें historical research डिज़ाइन, तो जैसा कि शुरुआत में ही बात की कि analysing the past events and develops the present concept and conclusion, ठीक है, analysing the previous information और events minutely and testing their validity, वही प्रीवियस इवेंट्स को एनालाइज करना और उसकी वैलिडिटी वैधता को चेक करना। The purpose of a historical research design is to collect, verify and synthesise, ये पढ़ चुके हैं, अभी बताया था शुरुआत में ही। Describes what occurred in the past, ये भी डिस्क्राइब करता है कि पास्ट में क्या अकर हुआ है। Depends upon data observe by other rather than investigator, ये किस पे डिपेंड करता है, इन्वेस्टिगेटर को छोड़कर दूसरे लोगों पर डेटा कलेक्शन डिपेंड करता है। अब अगर बात करें तो historical research में जो हमारे पास सोर्सेज ऑफ डेटा है, यानी हम आंकड़ों का संग्रहण कैसे कैसे करते हैं, तो आंकड़ों का संग्रहण हम लोग historical research में दो तरीके से करते हैं। एक तो हमारे पास है प्राइमरी सोर्सेज और दूसरा हमारे पास है सेकेंडरी सोर्सेज। अब देखिए प्राइमरी सोर्सेज क्या होता है, प्राइमरी सोर्सेज या फिर प्राथमिक स्रोत जिसे हम कहते हैं। तो प्राइमरी सोर्स का मतलब क्या होता है पहले ये समझिए। जो प्राइमरी सोर्स होता है उसका मतलब ये होता है कि जब रिसर्चर डायरेक्टली खुद इन्वॉल्व होकर डेटा को कलेक्ट करता है, डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट करता है, और रियल सिचुएशन में वो वहाँ पर उपलब्ध होता है। तो ये क्या है, प्राइमरी रिसोर्सेज। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो प्राइमरी रिसोर्सेज होते हैं। जैसे कि primary sources are eye witness accounts, यानी कि प्राइमरी सोर्सेज क्या है, एक तरीके के आई विटनेस अकाउंट्स हैं। They are reported by an actual observation observer, यानी कि जो प्राइमरी रिसोर्सेज हैं वो आ, किसके प्राइमरी रिसोर्सेज किसके द्वारा कलेक्ट किए जाते हैं, एक्चुअल ऑब्जर्वेशन के द्वारा, ऑब्जर्वर के द्वारा, सॉरी एक्चुअल ऑब्जर्वर, या फिर जो उसके द्वारा जो जो कि उस इवेंट में पार्टिसिपेट किया हुआ है, यानी पार्टिसिपेंट इन एन इवेंट, यानी कि जो उस इवेंट में प्रतिभागी हैं। तो ये है प्राइमरी रिसोर्सेज। अब देखिए प्राइमरी रिसोर्सेज में क्या क्या चीज़ें आती हैं। अगर हम बात करें तो प्राइमरी रिसोर्सेज में डॉक्यूमेंट्स आते हैं, रिमेन्स और रे, रेलिक्स लिखा है, ऑब्जेक्ट्स, और तीसरे प्राइमरी रिसोर्स है टेस्टिमोनी। अब देखिए डॉक्यूमेंट्स क्या होते हैं। अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें प्राइमरी रिसोर्स में डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो हम ये कहेंगे कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या होंगे, यानी कि documents are the records kept and written by actual participants, मतलब वो डॉक्यूमेंट्स जो कि एक्चुअल पार्टिसिपेंट्स के द्वारा राइट किए गए हैं, रिटर्न, है ना, और विटनेस। और क्या कहें हम, जैसे एग्जांपल की बात करें तो प्राइमरी रिसोर्सेज, अब जैसे मान लीजिए मैकाले मिनट की ही बात किया तो हमको कहाँ कहाँ से ये उसके एविडेंस मिल सकते हैं, constitutions, letters, diaries, charters, charter acts जानते ही होंगे आप लोग, charters, laws, court decisions, laws के बाद है आपका कोर्ट डिसीजंस, ऑफिस मिनट्स और रिकॉर्ड्स, यानी ऑफिशियल मिनट्स और रिकॉर्ड्स, ऑटोबायोग्राफीज। बहुत ध्यान से इसको देखिएगा क्योंकि एग्जाम्पल पूछा जा सकता है कि प्राइमरी रिसोर्सेज के क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं। तो आयो autobiographies, census information, deeds, contracts, contracts, deeds, permits, licence, licenses, affidavits, Declarations, bills, hand bills, lists, magazine accounts, pictures, paintings, transcription, research reports, diagram, books, ये सारी चीज़ें किसका एग्जाम्पल है? प्राइमरी रिसोर्सेज का। अब देखिए सेकंड वन हमारा क्या है, सेकंड वन आपका है रिमेन्स और रेलिक्स। अब रिमेन्स और रेलिक्स क्या होता है इसके बारे में देखिए। रिमेन्स और रेलिक्स या फिर हम इसको कह सकते हैं ऑब्जेक्ट्स, रिलेटेड टू ऑब्जेक्ट्स। अब दूसरा source of collection of data क्या है, relics are objects associated with a person, यानी कि ये वो ऑब्जेक्ट होते हैं जो कि किसी उस पर्सन से रिलेटेड होते हैं, उस ग्रुप से रिलेटेड होते हैं या उस टाइम के होते हैं, उस पीरियड के, या कोई फॉसिल्स कह लीजिए, स्केलेटन्स कह लीजिए। अब मान लीजिए कि कोई रिसर्चर जो है हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में आ, वो Research करना चाहता है कि हाँ उनकी संस्कृति कैसी थी, तो अब वहाँ से जो स्केलेटन्स मिले हैं, वहाँ से जो घड़े मिले हैं, मटके मिले हैं, वहाँ से जो तांबे कांसे की मूर्तियाँ मिली हैं, उसके लिए वो क्या हो गए, प्राइमरी रिसोर्सेज ऑफ डेटा। अब अगर कोई रिसर्चर मान लीजिए कि ये Research करे कि एक सिक्का मिला है कहीं पर, वो सिक्का जिसने पाया है वो ये क्लेम कर रहा है कि ये मुग़ल काल का सिक्का है जो कि 1500 ईस्वी में बादशाह ने छपवाया था, बादशाह अकबर ने छपवाया था। अब उसने इस सिक्के को कह दिया कि हाँ ये मुग़ल काल का सिक्का है। अब ये एक Research का टॉपिक हो गया कि ये मुग़ल काल का सिक्का है, कैसे वेरीफाई किया जाए, कैसे पता चलेगा कि ये मुग़ल काल का सिक्का है। अब इससे रिलेटेड प्राइमरी सोर्सेज कहाँ से लेगा रिसर्चर, जाएगा जहाँ पर देखेगा कि मुग़ल काल में जो पुस्तकें लिखी गई थी उनका हेल्प लेगा, जो वहाँ के मॉन्यूमेंट्स हैं मुग़ल काल के, जो वहाँ की बनावट है, संस्कृति है, उन सब के बारे में जाकर रियल सिचुएशन में उसको अध्ययन करेगा और उसके बाद इस Research को कंडक्ट करेगा। अब ये देखिए रिमेन्स और रेलिक्स में वही पिक्चर हैं, पेंटिंग्स हैं, पिक्चर्स हैं, पिक्चर्स, पेंटिंग्स, कॉइन्स, तो ये सब किसके एग्जाम्पल हैं, ये रेलिक्स के एग्जाम्पल हैं। अब ओरल टेस्टिमोनी, ओरल टेस्टिमोनी का मतलब ये कि एक ऐसे इंसान से पूछताछ करना, ऐसे पर्सन से पूछताछ करना जो उस समय वहाँ पर मौजूद रहा होगा। अब जैसे मान लीजिए कि कोई इंसान ये Research करना चाहता है कि 1947 में जो भारतीय समाज था उसका स्वरूप कैसा था, या स्वतंत्रता से पूर्व भारतीय समाज का स्वरूप कैसा था। अब <clears throat> ओरल टेस्टिमोनी का मतलब क्या है कि oral testimony is the spoken account of a witness और participant in an event. Oral oral testimony का मतलब उस इंसान से पूछना जो उस समय मौजूद था, उस पीरियड में मौजूद था। अब हम एक ऐसे इंसान से पूछताछ करेंगे कि जो 1947 में जिंदा रहा होगा, या जिंदा, सॉरी 1947 में जिसका जन्म हुआ होगा और 1947 के बाद का जो भारतीय समाज का स्वरूप था उसके बारे में वो उससे अच्छा और भी कोई ओरली नहीं बना बता सकता है और उसका इंटरव्यू लिया जाएगा, उससे डीप नॉलेज ली जाएगी। तो यही है ओरल टेस्टिमोनी। अब देखिए सेकेंडरी सोर्सेज की बात करें तो सेकेंडरी सोर्सेज क्या है? सेकेंडरी सोर्सेज आपका है, सेकेंडरी सोर्सेज वो होते हैं जो कि डायरेक्टली उस पार्टिसिपेंट से डेटा कलेक्ट नहीं किया जाता है, जो कि डेटा कहाँ से कलेक्ट किया जाता है? सेकेंडरी सोर्सेज से, मतलब रिलेशन से, जैसे हिस्ट्री की टेक्स्ट बुक हो गई, जैसे इंसाइक्लोपीडिया हो गया। अब देखिए एक अगला पॉइंट है इसमें हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म। जब historical research हम लोग पढ़ते हैं तो इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आता है हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म। इसके बारे में जम, भी समझना जरूरी है। तो जो आपका हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म है यानी कि ऐतिहासिक आलोचना वाद है, वो दो टाइप का है। एक होता है, एक है एक्सटर्नल और दूसरा है आपका इंटरनल। यानी कि हिस्टोरिकल क्रिटिसिज्म जो है दो टाइप का है, एक है एक्सटर्नल यानी बाह्य और दूसरा है इंटरनल यानी कि आंतरिक। अब एक्सटर्नल और इंटरनल क्या है इसको बारी बारी से समझ लेते हैं। तो जो एक्सटर्नल आपका होता है, external is related to authenticity या जेन्युइननेस। सिंपल सी भाषा में बस इसको समझिए कि जो एक्सटर्नल क्रिटिसिज्म है historical research में वो वैध वास्तविकता से संबंधित होता है, यानी कि डेटा की वास्तविकता से, जेन्युइननेस से। यानी कि जो एक्सटर्नल क्रिटिसिज्म है ये कि, किस बात की जांच करता है कि जो भी डेटा कलेक्ट किया है वो जेन्युइन डेटा है या नहीं। यानी कि external criticism, external criticism establishes the authenticity और genuineness of data, genuineness of data is the relic और डॉक्यूमेंट a true one rather than a forgery. यानी कि जो डेटा कलेक्ट किया है वो रियल है, ऑथेंटिक है और जेन्युइन है या नहीं। जेन्युइन मतलब मूल है कि नहीं, मौलिक है कि नहीं। तो इसको कैसे पता किया जाता है? वही जैसे सिक्के वाला एग्जांपल लिया। अब एक सिक्का मुगल काल का सिक्का है या नहीं, तो रिसर्चर क्या करेगा, इसका एक्सटर्नल क्रिटिसिज्म के थ्रू जांच करेगा कि ये जो सिक्का है ये सच में वैलिड सिक्का है, ऑथेंटिक है, जेन्युइन है, इससे जो डेटा लिया जा रहा है वो ओरिजिनल है, यानी कि सचमुच में वो ये सिक्का जो है मुगल काल का सिक्का है। अब देखिए अगला क्या है, इंटरनल क्रिटिसिज्म। तो जो इंटरनल क्रिटिसिज्म है वो किससे रिलेटेड है आपका, कंसर्न विद द ट्रस्टवर्दीनेस और वेरेसिटी ऑफ मटेरियल्स चेक्स फैक्ट्स, यानी कि ये सत्यता से आधारित है, यानी कि सत्यता पर आधारित है। After the authenticity of historical documents और relics has been established, there is still the problem of evaluating their accuracy और वर्थ। यानी कि अब जो जिससे जो ओरिजिनल डेटा तो हमको मिल गया एक्सटर्नल क्रिटिसिज्म से, लेकिन उसके बाद का जो स्टेप है इंटरनल क्रिटिसिज्म। अब ये जो सिक्का है उससे जो हमने फैक्ट्स जुटाए हैं, उससे जो हमने फैक्ट्स जुटाए हैं, देखिए क्या लिखा है, relics has been establish, there is still the problem of evaluating their accuracy और वर्थ, यानी कि उसके बाद भी एक प्रॉब्लम होती है उसकी एक्यूरेसी में, यानी कि जो हमने फैक्ट्स जुटाए हैं वो कितने एक्यूरेट हैं, कितने पिन पॉइंटेड हैं, कितने सेंटर्ड हैं। तो यानी कि क्या है कि जैसे do they real और true picture, what of the writers और क्रिएटर्स, हाँ, were they competent, honest, unbiased and actually acquainted with the facts, और were they too antagonistic और too sympathetic to give a true picture. यानी इन सब इन सब बातों की जानकारी हम किससे लेते हैं, इंटरनल क्रिटिसिज्म से, इंटरनल क्रिटिसिज्म से। यानी कि दो चीज़ें हैं, एग्जाम में पूछा भी जाता है कि एक्सटर्नल क्रिटिसिज्म किससे रिलेटेड है, तो जेन्युइननेस से, वास्तविकता से, ऑथेंटिसिटी से, और इंटरनल किससे रिलेटेड है, ट्रस्ट, ट्रस्ट वर्दीनेस, यानी कि सत, सत्यता से, फैक्ट से। देखिए external criticism in historical research evaluates the validity of the document, यानी कि ये डॉक्यूमेंट की वैलिडिटी का मूल्यांकन करता है। This is where, when and by whom it was produce, यानी किस बात का पता लगता, लगाता है कि ये कहाँ, कब और कैसे किसने इसको प्रोड्यूस किया। इंटरनल क्रिटिसिज्म क्या है, इवेल्युएट्स द मीनिंग, एक्यूरेसी, ये अर्थ को का अर्थों का मूल्यांकन करता है, accuracy and trustworthiness of the content of the document, यानी कि डॉक्यूमेंट की एक्यूरेसी और ट्रस्टवर्दीनेस का चेक करता है। तो ये है इंटरनल क्रिटिसिज्म। तो इस तरीके से आज हम लोगों ने देखा कि क्या होता है historical research, और हिस्टोर-, historical research में uh, कुछ मेन मेन कॉन्सेप्ट हम लोगों ने देखा। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ अलग टॉपिक पढ़ेंगे। आशा करता हूँ आपको आज की क्लास समझ में आई होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। Thank you so much. आपका दिन शुभ हो।